दोस्तों टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 में लीग मुकाबलों की समाप्ति हो चुकी है और लीग मुकाबलों की समाप्ति होने के बाद भारतीय टीम टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के सुपर एट में क्वालिफाई कर चुकी है और अब सुपर एट में भारतीय टीम तीन मुकाबले खेलने वाली है और उन तीन मुकाबलों में से दो मुकाबलों में अगर भारतीय टीम फतेह हासिल कर लेती है तो फिर भारतीय टीम बड़ी आसानी से सेमीफाइनल के मुकाबले में क्वालिफाई कर जाएगी। आपको बता दें, सुपर एट में भारतीय टीम का सामना सबसे पहले अफगानिस्तान की टीम से होगा और अफगानिस्तान के खिलाफ मुकाबले की समाप्ति होने के बाद सुपर एट में दूसरा मुकाबला भारतीय टीम बांग्लादेश की टीम के खिलाफ खेलेगी, जबकि दोस्तों सुपर एट में भारतीय टीम का सबसे बड़ा मुकाबला ऑस्ट्रेलिया की टीम के खिलाफ होने वाला है। आपको बता दें, सुपर एट का पहला मुकाबला भारतीय टीम अफगानिस्तान के खिलाफ बीस जून को खेलने वाली है और दोस्तों अफगानिस्तान के खिलाफ इस महामुकाबले की शुरुआत होने से पहले कप्तान रोहित शर्मा ने भारत के खूंखार प्लेइंग इलेवन का ऐलान कर दिया है और इस दौरान कप्तान रोहित शर्मा ने भारतीय टीम की ओर से ऐसे ऐसे खिलाड़ियों को खेलने का मौका दे दिया है जिनके भारतीय टीम में शामिल हो जाने से भारतीय टीम अफगानिस्तान के खिलाफ इस महामुकाबले में काफी ज्यादा मजबूत और घातक हो चुकी है। तो दोस्तों आखिरकार अफगानिस्तान की टीम के खिलाफ इस महामुकाबले में अफगानिस्तान की टीम को धराशायी करने के लिए कप्तान रोहित शर्मा ने भारतीय टीम की ओर से कौन कौन से खिलाड़ियों को खेलने का मौका दिया और किसे दिखाया बाहर का रास्ता और क्या रहने वाली है अफगानिस्तान के खिलाफ इस महामुकाबले में भारत की फाइनल प्लेइंग इलेवन, बताएंगे आपको पूरी खबर आज के इस वीडियो में। इसलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा अहम होने वाला है। तो आइए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप भी जसप्रीत बुमराह को विश्व का सबसे शानदार गेंदबाज मानते हो तो इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कीजिएगा। तो आइए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको बता दें कि बीस जून को भारतीय टीम अफगानिस्तान की टीम के खिलाफ ये महामुकाबला वेस्टइंडीज की सरजमी पर खेलने वाली है। आपको बता दें अफगानिस्तान की टीम इस महामुकाबले में भारतीय टीम को काफी कड़ी टक्कर देने वाली है, क्योंकि दोस्तों अफगानिस्तान की टीम इस समय काफी शानदार फॉर्म में चल रही है और टी ट्वेंटी विश्व कप में अभी तक अफगानिस्तान की टीम ने काफी कमाल का खेल दिखाया है। ऐसे में दोस्तों कप्तान रोहित शर्मा इस महामुकाबले में अफगानिस्तान की टीम को कम आंकने की गलती नहीं करेंगे, जिसको ध्यान में रखकर रोहित शर्मा ने उन सभी ग्यारह खिलाड़ियों को खेलने का मौका दिया है जो इस महामुकाबले में अफगानिस्तान की टीम को काफी बुरी तरह से कुचलने वाले हैं। वहीं दोस्तों आज तक दोनों ही टीमों के बीच खेले गए हेड टू हेड मुकाबलों की बात करें तो आपको बता दें आज तक दोनों ही टीमें आठ बार टी ट्वेंटी मुकाबलों में आमने सामने हुई है, जहां भारतीय टीम ने सात बार अफगानिस्तान की टीम को पटखनी दी है। यानी आज तक अफगानिस्तान की टीम भारत को हराने में कामयाब नहीं हो पाई है। लेकिन आइए दोस्तों अब जानते हैं कि कप्तान रोहित शर्मा ने कौन कौन से खिलाड़ियों को खेलने का मौका दिया है और किसे दिखाया बाहर का रास्ता। दोस्तों अगर ओपनिंग जोड़ी की बात करें तो आपको बता दें ओपनिंग जोड़ी में कोई भी बदलाव देखने को नहीं मिलेगा और एक बार फिर रोहित शर्मा के साथ विराट कोहली ही पारी की शुरुआत करते हुए नजर आएंगे। हालांकि दोस्तों जायसवाल के रूप में कप्तान रोहित शर्मा के पास दूसरा विकल्प भी मौजूद है और दोस्तों जायसवाल भी काफी शानदार बल्लेबाज है जो ओपनिंग में आकर काफी आक्रामक अंदाज में बल्लेबाजी करने के लिए जाने जाते हैं। लेकिन दोस्तों इसके बाद भी जायसवाल को बाहर रखा जा रहा है, क्योंकि दोस्तों अगर जायसवाल को खेलने का मौका दिया जाए तो फिर विराट कोहली को नंबर तीन पर आकर बल्लेबाजी करनी होगी।
वहीं शिवम दुबे को भी बाहर बैठना होगा, जिसके चलते जायसवाल को बाहर रखा जा रहा है। ऐसे में दोस्तों एक बार फिर रोहित शर्मा के साथ विराट कोहली ओपन करते हुए नजर आएंगे। हालांकि दोस्तों अभी तक विराट कोहली ओपनिंग में आकर काफी बुरी तरह से फ्लॉप साबित हुए हैं, लेकिन दोस्तों अफगानिस्तान के खिलाफ इस महामुकाबले में सभी को विराट के बल्ले से विराट पारी की उम्मीद होगी। और दोस्तों विराट कोहली भी इस महामुकाबले में एक शानदार पारी खेलकर अपनी फॉर्म में लौटना चाहेंगे। जबकि दोस्तों विराट कोहली के अलावा रोहित शर्मा के ऊपर भी ये बड़ी जिम्मेदारी रहने वाली है कि वो ओपनिंग में आकर एक कप्तानी पारी खेले और अपनी टीम को एक शानदार शुरुआत दिलाए ताकि आने वाले बल्लेबाज दबाव को महसूस ना करे और खुलकर बल्लेबाजी कर सके। जबकि दोस्तों दोनों ही बल्लेबाजों के अलावा नंबर तीन पर कप्तान रोहित शर्मा ने एक बार फिर से ऋषभ पंत को बल्लेबाजी करने का मौका दिया है। दोस्तों आपको बता दें ऋषभ पंत ने अभी तक इस महा टूर्नामेंट में काफी कमाल की बल्लेबाजी का नजारा पेश किया है। और दोस्तों न सिर्फ ऋषभ पंत ने भारतीय टीम की ओर से नंबर तीन पर आकर भारतीय पारी को संभाला है, बल्कि एक तूफानी पारी खेलकर विरोधी टीम के गेंदबाजी क्रम को पूरी तरह से तहस नहस किया है। ऐसे में दोस्तों अफगानिस्तान के खिलाफ इस महामुकाबले में एक बार फिर ऋषभ पंत के बल्ले से तूफानी पारी देखने को मिल सकती है। जबकि दोस्तों ऋषभ पंत के अलावा कप्तान रोहित शर्मा ने भारतीय टीम की ओर से नंबर चार पर सूर्य कुमार यादव को बल्लेबाजी करने का मौका दिया है। दोस्तों आपको बता दें सूर्य कुमार यादव इस समय काफी कमाल की फॉर्म में चल रहे हैं और यूएसए के खिलाफ भी सूर्य कुमार यादव ने जिस तरह की बल्लेबाजी की थी वो वाकई में काबिल तारीफ थी। आपको बता दें यूएसए के खिलाफ सूर्य कुमार यादव ने पचास रनों की एक शानदार पारी खेली थी और अंत तक नाबाद रहकर भारत को विजय बनाने में अपना भरपूर योगदान दिया था। ऐसे में दोस्तों अगर अफगानिस्तान के खिलाफ इस महामुकाबले में सूर्य कुमार यादव का बल्ला चलता है तो फिर भारतीय टीम इस महामुकाबले को आसानी से फतेह कर लेगी। ऐसे में दोस्तों अभी देखना काफी दिलचस्प होगा कि अफगानिस्तान के गेंदबाजों का सामना सूर्य कुमार यादव किस अंदाज में करते हैं। जबकि दोस्तों सूर्य कुमार यादव के अलावा कप्तान रोहित शर्मा ने भारतीय टीम की ओर से नंबर पाँच पर शिवम दुबे को बल्लेबाजी करने का मौका दिया है। दोस्तों आपको बता दें शिवम दुबे एक बेहद ही शानदार ऑलराउंडर खिलाड़ी है जो बल्लेबाजी के साथ साथ गेंदबाजी भी कर सकते हैं। हालांकि दोस्तों अभी तक शिवम दुबे उस लय में नजर नहीं आई जिसके लिए शिवम दुबे जाने जाते हैं, क्योंकि दोस्तों दुबे साहब अभी तक अपनी बल्लेबाजी से कुछ खास प्रभावित कर नहीं पाए हैं। हालांकि दोस्तों यूएसए के खिलाफ शिवम दुबे ने सूर्य कुमार यादव के साथ मिलकर एक अहम पारी खेली थी और भारत को जिताने में अपना अहम योगदान दिया था। लेकिन दोस्तों अफगानिस्तान के खिलाफ शिवम दुबे एक तूफानी पारी खेलना चाहेंगे, क्योंकि दोस्तों वेस्टइंडीज का पिच बल्लेबाजों के लिए काफी मददगार साबित होता है। और दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि शिवम दुबे फिरकी गेंदबाजों के सामने काफी तूफानी अंदाज में बल्लेबाजी करते हैं। ऐसे में दोस्तों अगर अफगानिस्तान के खिलाफ इस महामुकाबले में शिवम दुबे का बल्ला चलता है तो फिर अफगान के गेंदबाजों की शामत आने वाली है। जबकि दोस्तों शिवम दुबे के अलावा नंबर छह पर कप्तान रोहित शर्मा ने हार्दिक पांड्या को खेलने का मौका दिया है। आपको बता दें हार्दिक पांड्या इस समय काफी कमाल की फॉर्म में चल रहे हैं। हालांकि दोस्तों यूएसए के खिलाफ हार्दिक पांड्या को बल्लेबाजी करने का मौका नहीं मिला था, लेकिन दोस्तों गेंदबाजी करते हुए हार्दिक पांड्या ने काफी शानदार गेंदबाजी करके दिखाई थी और यूएसए के बल्लेबाजों को अपनी गेंदबाजी से काफी परेशान किया था। ऐसे में दोस्तों अगर अफगानिस्तान के खिलाफ हार्दिक पांड्या को गेंदबाजी के अलावा बल्लेबाजी करने का भी मौका मिलता है तो फिर हार्दिक पांड्या गेंदबाजी के साथ साथ अपनी बल्लेबाजी से जमकर कोहराम मचा सकते हैं। जबकि दोस्तों हार्दिक पांड्या के अलावा नंबर सात पर रविंद्र जडेजा को खेलने का मौका मिला है। हालांकि दोस्तों अभी तक जडेजा अपनी बल्लेबाजी और गेंदबाजी से कुछ खास प्रभावित कर नहीं पाए हैं। ऐसे में दोस्तों अफगानिस्तान के खिलाफ इस महामुकाबले में जडेजा शानदार गेंदबाजी और बल्लेबाजी करना चाहेंगे। जबकि दोस्तों रविंद्र जडेजा के अलावा नंबर आठ पर अक्षर पटेल को खेलने का मौका मिला है। दोस्तों आपको बता दें अक्षर पटेल भारतीय टीम के सबसे अहम खिलाड़ी है, क्योंकि दोस्तों अक्षर पटेल अपनी फिरकी गेंदबाजी के अलावा निचले क्रम में आकर शानदार बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। और दोस्तों अभी तक खेले गए तीनों ही मुकाबलों में अक्षर पटेल ने अपनी बल्लेबाजी और गेंदबाजी से भरपूर योगदान दिया है। ऐसे में दोस्तों अफगानिस्तान के खिलाफ भी अक्षर पटेल भारतीय टीम के लिए तुरुप का एक साबित हो सकते हैं।
जबकि दोस्तों नंबर नौ पर कप्तान Rohit शर्मा ने एक बेहद ही बड़ा बदलाव कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें अफगानिस्तान के खिलाफ इस महामुकाबले के लिए कप्तान Rohit शर्मा ने मोहम्मद सिराज को बाहर का रास्ता दिखा दिया है और उनकी जगह फिरकी गेंदबाज कुलदीप यादव को खेलने का मौका दिया है, क्योंकि दोस्तों वेस्टइंडीज के पिचों पर फिरकी गेंदबाजों को काफ़ी मदद मिलती है और इसी बात को ध्यान में रखते हुए कप्तान Rohit शर्मा ने मोहम्मद सिराज को आराम देकर कुलदीप यादव को खेलने का मौका दिया है। और दोस्तों कुलदीप यादव भी काफ़ी शानदार फिरकी गेंदबाज है। ऐसे में दोस्तों अफगानिस्तान के खिलाफ इस महामुकाबले में मोहम्मद सिराज की जगह कुलदीप यादव खेलते हुए नजर आएंगे। जबकि दोस्तों नंबर दस और नंबर ग्यारह पर जसप्रीत बुमराह और अर्शदीप सिंह खेलते हुए नजर आएंगे। तो दोस्तों ये रहने वाली अफगानिस्तान के खिलाफ भारत की फाइनल प्लेइंग 11। लेकिन दोस्तों आप सभी को क्या लगता है इस बार टी ट्वेंटी विश्व कप की ट्रॉफी की असली हकदार कौन सी टीम है? कमेंट करके अपनी राय हमें जरूर दीजिए।